So hi guys, my name is Akash and welcome back to the channel. तो गाइस मैं आज वापस से आ गया हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। उससे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने Like Share Subscribe नहीं किया है, so guys please do like share and subscribe and do not forget to hit that bell icon so that आपको सारी मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, दिवाली का हफ्ता है, बहुत सारी नई नई चीज़ें आप सभी के साथ हो रही हैं। उसी के साथ साथ स्टूडेंट जो जनवरी इंटेक और या फिर September इंटेक में आने वाले हैं उनके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है ये। ध्यान से देखिएगा स्टार्टिंग से एंड तक। So let's get started. Guys, आज हम बात करने वाले हैं रियलिटी क्या है Part-time Jobs की Ireland में, क्योंकि मेन चीज़ यही है, अभी मुझे दो महीना ऑलमोस्ट हो चुका है और मेरे को अभी तक पार्ट टाइम जॉब नहीं मिली है। एक राइट गाइडेंस की बात होती है जहाँ पे आपको ये बताया जाता है कि कॉलेज तो अच्छा है बट क्या वो एक छोटी काउंटी है, छोटी जगह है या नहीं है। तो मेरे साथ वो चीज़ थी कि मैंने कॉलेज सेलेक्ट कर लिया था, पर मुझे ये किसी ने नहीं बताया था कि बहुत ही छोटा शहर है, बहुत ही छोटा शहर, राइट। यहाँ पे पार्ट टाइम्स की बहुत प्रॉब्लम है। जिस शहर में मैं रहता हूँ उसका नाम है Carlow. Carlow एक बहुत ही छोटी जगह है, वहाँ पे पार्ट टाइम अभी तक मिलना मुश्किल है। मुझे डबलिन या फिर दूसरी जगह शिफ्ट होना पड़ रहा है या फिर दूसरी जगह जॉब्स देखने जाना पड़ रहा है, तो वो एक प्रॉब्लम है। तो हमेशा राइट गाइडेंस के लिए मैं आप सभी को बोलूँगा एक बार ज़रूर Uniflik जाके देखिए, क्योंकि वहाँ पे आपको मिलती है best guidance, one on one mentoring. उसी के साथ साथ वो आपको ज़रूर ये बताएंगे अगर आपका कॉलेज अच्छा है, अगर आप चार से पाँच मेन कॉलेजेस में जा रहे हैं, U C C, U C D, T C U, T C D, ये बेस्ट जगह हैं और यहाँ पे पार्ट टाइम अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं। सो हम इन डेप्थ में बात करेंगे इस वीडियोस के बारे में, कितना मिनिमम वेज है, कितना मिनिमम रेट चल रहा है, कि आपको पार्ट टाइम स्पेसिफिक कहाँ मिलेगी, कब मिलेगी, कौन से टाइम पे मिलेगी और कौन सा ऐसा टाइम होता है जब आप फोर्टी आवर्स काम कर सकते हैं। सो गाइज ध्यान से सुनिएगा। सो अभी मेरे को Carlow में रहते रहते ऑलमोस्ट दो महीना हो गया। जगह मैंने देखी, जगह अच्छी है, नो प्रॉब्लम, नो डाउट। बहुत सारी चीज़ें हैं करने को यहाँ पे, बहुत सारे अलग अलग अपॉर्चुनिटीज़ हैं। पर अगर मैं जॉब की बात करूँ तो वहाँ पे थोड़ा सा ये शहर पीछे है। Near by area Kilkenny, Kildare, Athy ये एरिया पड़ता है। यहाँ पे कॉलेजेस नहीं है, यहाँ पे लोग स्पेसिफिकली जॉब्स के लिए जाते हैं, तो वहाँ मेरे को जाना पड़ रहा है, अप डाउन करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मेरी ई बाइक मेरे साथ बहुत काम आती है। फिर अगर मैं बात करूँ, अगर मेरे को किलकेनी जाना है यहाँ से तो ट्रेन लेके किलकेनी जाओ, आ, इसके बाद अपनी ई बाइक साथ में लेके जाओ, वहाँ पे काम करके आ, वापस आओ। एक दिन मैं किलकेनी गया था, तो सेम चीज़ यही करने, बहुत स्ट्रेसफुल हो जाता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जब अपना कॉलेज आप चूज़ करते हो, अगर आप चूज़ कर रहे हो मेन एरियाज़ में, कॉर्क हो गया, डबलिन हो गया, गॉलवे हो गया, ट्राई करो कि इन स्पेसिफिक एरियाज़ में ही आप अपना कॉलेज ले पाओ, क्योंकि ज़्यादा बेटर रहेगा, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी। अब मुझे वो चीज़ पता है ऑब्वियसली कि डबलिन उस हिसाब से महंगा पड़ता है, बट आपको पार्ट टाइम जल्दी मिल जाती है तो आपके पास सारी चीज़ें रहती हैं। अब जैसे मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो गॉलवे और डबलिन में रह रहे हैं, वो कैश इन हैंड जॉब्स करते हैं। तो मैं बिल्कुल ही ये नहीं सपोर्ट करूँगा और बिल्कुल भी आपको नहीं बोलूँगा कैश इन हैंड जॉब्स लो, क्योंकि उसमें अभी आपको कम पैसा मिलता है, सात आठ यूरो, नौ यूरो, दस यूरो के हिसाब से आपको रखते हैं मिनिमम वेजेस पे, एंड वहाँ पे आपके पकड़े जाने की और डिपोर्ट होने की बहुत सारे चांसेस हैं। So try not doing that. Minimum wage की बात करूँ तो मिनिमम वेज स्टार्ट होती है ट्वेल्व सेवेंटी से लेकर थर्टीन फिफ्टी तक, ये मेजर फिगर्स हैं। एंड uh, इसी में आपको part time basically on papers P P S N I R P के थ्रू मिलेगी, राइट। तो कोई भी अगर आपको बोलता है कि हम आपको ग्यारह यूरो दे रहे हैं, तो आप उनको कह सकते हैं कि मिनिमम वेज तो इतनी है, आप इतना कम क्यों ऑफर कर रहे हैं। एक ऐसा टाइम आता है जब आप डायरेक्टली फोर्टी आवर्स काम कर सकते हो, स्ट्रेट फोर्टी आवर्स स्टूडेंट रहते ही। हाँ, तो जब जैसे ही टाइम आएगा क्रिसमस का, थर्टीन्थ दिसंबर से लेकर फिफ्टींथ या फोर्टीन जनवरी तक आप स्ट्रेट फोर्टी आवर्स काम कर सकते हो। तो ट्राई करो कि उससे पहले ही आप कोई ना कोई जॉब सिक्योर कर पाओ। एक और ऐसा टाइम आता है, वो डिपेंड करता है हर कॉलेज पे कि वो कब दे रहे हैं, जब आपको अपनी डेजर्टेशन देनी पड़ती है कॉलेज को। तो हमारे लिए हर स्पेसिफिक कॉलेज का अलग अलग हो सकता है वो टाइम। तो हमारे लिए वो है मई, जून, जुलाई, तीन महीना हमें मिल रहा है जहाँ पे हम स्ट्रेट अगेन फोर्टी आवर्स काम कर सकते हैं। इन फोर्टी आवर्स में स्पेसिफिकली आप अपनी पूरी की पूरी जो फीस है, राइट, सेकेंड सेमेस्टर की अगर आपने फ़ीस नहीं भरी है तो आप वहाँ पे रिकवर कर सकते हो। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी होती है कि आप अच्छे खासे यूरोज़ कमा सकते हो। लेट्स टेक एन एग्जांपल, अगर आपको बारह यूरो तेरह यूरो की भी जॉब मिल जाती है तो आप उस हिसाब से कैलकुलेट करो एक घंटे का आपको कितना मिल रहा है और उससे मल्टीप्लाई कर लो आप टोटल आवर्स जो कि आप काम करने वाले हो, फोर्टी आवर्स काम करने वाले हो एक हफ्ते में, और उससे कैलकुलेट कर लो कि आप टोटल कितना काम करने वाले हो एक महीने में, एंड उससे आपको ये पता चल जाएगा कि आप कितनी ज़्यादा यूरोज़ कमा रहे हो एक महीने में फोर्टी आवर्स में। सो गाइज ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है, डोंट मिस दैट. इसलिए मैं बोल रहा हूँ राइट गाइडेंस की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। एंड ये सेम चीज़ मेरे साथ नहीं हुई तो मेरे को ये सफ़र करना पड़ रहा है, मेरे को जाना पड़ रहा है दूसरी दूसरी जगह जॉब्स ढूंढने के लिए, सीवी देने के लिए। एक और चीज़ उसके साथ मैं आपको ये बता दूँ कि यहाँ पे प्रिंट आउट्स बहुत महंगे हैं, तो ट्राई करो कि आप प्रिंट आउट्स लेके आ पाओ, राइट। पहले ही घर ढूंढ लो ताकि आप अपना एड्रेस उसमें डाल पाओ और वहाँ से प्रिंट आउट ले लेके आ पाओ। अभी मैं कॉलेज में प्रिंट आउट कराता हूँ तो कुछ मेरे को वो ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव या फोर फाइव का एक प्रिंट आउट पड़ता है, राइट। तो अगर मैं बाहर से कराऊंगा तो वो डायरेक्टली एक यूरो का है, एक यूरो मतलब नाइन्टी टू चल रहा है, तो मतलब नाइन्टी टू रुपीज़ का एक प्रिंट आउट।
सेंसलेस चीज़ है, I know it. तो इसलिए ये सारी चीज़ें आपके काउंसलर्स आपको बहुत अच्छी तरीके से बताते हैं। यहीं पे आपकी हेल्प करेंगे Uniflik. ज़रूर एक बार जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारी चीज़ें दे दूंगा Uniflik के बारे में, ए टू जेड आप चीज़ें देखिए वहाँ पे, समझिए, वो आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। And go with Uniflik. So guys, अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा dark reality, whether you should come to Ireland और नॉट, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें Ireland में बहुत सारी चीज़ें रिसेंटली चेंज हुई हैं। इनका critical skill visa, उसके नंबर्स, बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। तो आपको सीरियसली 2025 इंटेक में, September इंटेक में आना चाहिए, नहीं आना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें और बदलने वाली हैं, क्या सही रहेगा, क्या नहीं रहेगा, उसके बारे में अगर आपको जानना है तो फॉर श्योर आप Like Share Subscribe ज़रूर करते रहें। उसी के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। So guys, that was all from my end. Bye bye.